आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel DG for Tech पे। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। मेरे तीन ऑल्टरनेटिव यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। मुझे सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें। इस वीडियो को पूरा देखें स्टार्ट से लेके एंड तक बिना किसी स्किप और फॉरवर्ड के। अब हम आते हैं अपने अगले वीडियो पे। सबसे पहले आपको कस्टम रिकवरी में बूट करना है। मैं हमेशा यूज करता हूं ऑरेंज फॉक्स रिकवरी। आप वर्जन देख सकते हैं 11.1 है, बिल्ड टाइप स्टेबल है। ये अबाउट मैंने दिखा दिया। होम बटन पे जाएं। इसके बाद सबसे पहले आपको वाइप पे जाना है, फिर डेल्विक, कैश, सिस्टम, डेटा और वेंडर, इतना सेलेक्ट करके इसे स्वाइप कर दीजिएगा। इससे आपके फोन पे जो भी पिछला कस्टम रोम लोड होगा वो डिलीट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, होम बटन पे जाना है, फाइल मैनेजर पे जाना है और यहाँ पर अब आपको ये वाला फाइल सेलेक्ट करना है, फर्मवेयर फाइल। ये बेसिकली MIUI 11 का जो हमारे device Redmi Note 4 code name Mido के लिए लास्ट ऑफिशियल अपडेट आया था उसका फर्मवेयर फाइल है, एंड्रॉइड 7 बेस्ड। इसका डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है। वैसे कि वैसे ये ऐप, ये फाइल को फ्लैश करना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मेरे आ, मेरा सजेशन ये है कि आप हमेशा हर एक रोम को फ्लैश करने से पहले इसे जरूर फ्लैश करें। पहला, एक तो ये छोटा साइज का है 45 MB का। दूसरा, आपको जो छोटे मोटे बग्स देखने को मिलते हैं डिवाइस स्पेसिफाइड, वो बग फिक्स हो जाते हैं इस फर्मवेयर से। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब आप इसे सेलेक्ट कीजिए, वाइप कीजिए। बहुत छोटा सा फाइल है, यहाँ पर आपको दिख रहा है 11.02.0 NCF MIXM, यानी कि नोगट वाला फाइल है। और यहाँ पर आपको दिख रहा है 7.0। तो ये जैसे ही फ्लैश होगा इसके बाद इसे वाइप कैश कर दीजिएगा। वाइप कैश करने से के आपका क्लियर डेटा हो जाएगा, है ना। इसके बाद होम बटन पे जाना है। अब आपको रोम को सेलेक्ट करना है। रोम सेलेक्ट करके वाइप कीजिएगा। ध्यान रखिएगा, रोम टोटल दो टाइप के आते हैं, एक वनीला और एक जीएफ। अभी जो मैं फ्लैश कर रहा हूं ये जीएफ रोम है। तो जैसे ही आप जीएफ रोम फ्लैश करेंगे, रोम फ्लैश होने के बाद आप वाइप कैश कीजिए, रिबूट टू सिस्टम कर लीजिएगा। बट वनीला वाले रोम के लिए आप जैसे ही रोम फ्लैश होगा वाइप कैश कीजिए, वापस से होम बटन पे जाएं, फिर आप जीएफ यूज करें, जैसे कि मैं हमेशा यूज करता हूं फ्लेम जीएफ बेसिक। आप दूसरा यूज करना चाहते हैं open GF, निक GF, mind GF, bit GF, बहुत सारे जीएफ आते हैं, सबके लिंक मैं प्रोवाइड करता हूं आपको। जो आपकी इच्छा है आप वो यूज करें। बट उस जीएफ को फ्लैश करने के बाद फिर से वाइप कैश करें, फिर रिबूट टू सिस्टम करें। तो ये प्रोसीजर बेसिकली होता है रोम को फ्लैश आउट करने का। कोई भी कस्टम रोम, कोई भी डिवाइस, कोई भी मॉडल, कोई भी एंड्रॉइड वर्जन के लिए सेम प्रोसीजर है। इसलिए मैं इस प्रोसीजर को स्किप करने लग गया था, बट आप लोग ही जीत करते हैं कि सर दिखाइए दिखाइए, क्योंकि भाई इससे वीडियो लंबा होता है, आप लोग ये चीज समझते नहीं हैं। चलिए मैं वीडियो पॉज कर रहा हूं ताकि वीडियो ज्यादा लंबा ना हो।
अब आप देखिए हमारा रोम फ्लैश हो चुका है। इसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, रोम फ्लैश होने के बाद वाइप कैश कीजिए और इसके बाद अब आप रिबूट टू सिस्टम क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि ये जी एफ रोम है। यहाँ पर सेम आपको वनीला पे फिर से होम बटन जाना, जी एफ फ्लैश करना, उसके बाद वाइप कैश करना, फिर रिस्टार्ट करना। तो ये रिबूट हुआ। अब मैं आपको बता देता हूं कि इसका वेलकम स्क्रीन आने वाला है। तो वेलकम स्क्रीन प्रोसेस को भी मैं पॉज कर देता हूं क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। अब आप देखिए हमारा इस रोम का फर्स्ट वेलकम स्क्रीन आ चुका है और ये सेटअप बहुत ही आसान है, इसे दिखाने का कोई मतलब नहीं, वीडियो लंबा होता है। मैं डायरेक्ट आपको होम स्क्रीन लेके चलता हूं। ये हमारा रोम का फर्स्ट स्क्रीन आ चुका है। काफी टाइम लगा है, कम से कम 10 मिनट का समय खा गया, इतना स्लो सेटअप है इस रोम का। अब, अब मैं आपको दिखा देता हूँ, प्री इंस्टॉल ऐप इतना आ रहा है। ये मुझे काला पसंद नहीं है, कैमरा फोकस नहीं करेगा। जल्दी से हम इसे व्हाइट कर लेते हैं, यानी कि डार्क मोड बंद कर लेते हैं। मोस्ट ऑफ द केस पे जनरली आजकल डार्क मोड इनेबल होके आता है। तो ये हमारा फर्स्ट स्क्रीन है। जल्दी जल्दी रिव्यू स्टार्ट करते हैं, वीडियो लंबा ना हो इस वजह से। जीएफ होने के कारण आप देख सकते हैं इतनी ऐप आपको प्री इंस्टॉल मिलेगा। गूगल का डायलर से मेरे को सख्त चीड़ और नफरत है गूगल के ऐप से। गूगल का केवल मेरे को एक या दो ही ऐप पसंद आता है, जैसे कि प्ले स्टोर, यूट्यूब और गूगल का मैप। ये गूगल का क्रोम ब्राउजर भी दुनिया का सबसे घटिया ब्राउजर है, है? और ये गूगल का फाइल मैनेजर, गूगल का गो, मैसेज, कॉल, रिकॉर्डिंग, घड़ी, कॉन्टैक्ट, कैलकुलेटर, सभी चीज एक नंबर का घटिया लगता है मुझे गूगल के एप्लीकेशन यूज करना। मैं 90% ये ट्राई करता हूं कि गूगल के प्रोडक्ट मुझे यूज करना ना पड़े, भले मैं चाइनीज प्रोडक्ट यूज कर लूं लेकिन गूगल यूज ना करूं। गूगल हर जगह घुसने की कोशिश करता है, है और हर जगह अपना है ऐप देने की कोशिश करता है और उसके ऐप में कुछ मजेदार चीज होते ही नहीं है, लेकिन सुधरने का नाम लेता नहीं है गूगल। चलिए आगे आते हैं। सबसे पहले Google dialer, no call recording, Play Store certified. इसके बाद ग्रेफीन ओएस का कैमरा दिया गया है जो कि 4K इनेबल करके दिया जाता है। दिखने में बेसिक दिखेगा लेकिन काम ठीक ठाक करता है, अच्छा फीचर्स के साथ आता है। इससे भी ज्यादा अगर आपको फीचर्स चाहिए होता है तो आप जी कैम यूज करें, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं हमेशा देता हूं। बट मुझे नहीं लगता 90% लोग आप लोग डिस्क्रिप्शन को खोलते भी होंगे। चलिए आते हैं, बाकी सब आपको आइकॉन देख के समझ में आ रहा है, सभी गूगल के ऐप है जो मेरे कोई काम का नहीं है। डायरेक्ट सेटिंग पे मैं ले चलता हूं और उस पे जाने से पहले आप होम स्क्रीन देख लीजिए। लेफ्ट साइड आपको गूगल पेज मिल जाएगा। थोड़ा बहुत लैग आपको इसलिए फील आएगा क्योंकि तुरंत इंस्टॉल हुआ है। राइट साइड स्वाइप डाउन आपको देख लीजिएगा, ये आपका क्विक टाइल्स है, कुछ कुछ इंस्टॉल होने की कोशिश कर रहा है। ये आपको इरिटेट कर सकता है क्योंकि फर्स्ट टाइम पे आपको इतना टाइम तो लगता ही है, लेकिन इसीलिए मैं आप लोगों को इंस्टॉल करके अच्छे से यूज करने के बाद रिव्यू देता हूं। बट आप लोग ही जीत करते हैं तो आप लोग अब यूज कीजिए, अब आपको ऐसी ही वीडियो मिला करेगा।
तो चलिए सबसे पहले इवॉल्वर यानी कि इस रोम की तरफ से आने वाले मेन सेटिंग्स है उसको स्किप करते हैं। डायरेक्ट मैं आपको अबाउट पे लेके चलता हूं। अबाउट पे हम चलेंगे। अबाउट पे ये रहा हमारा अबाउट। रोम का नाम है evolution X, Android 12.1 12L, evolution version है 6.5, जिसका कोड नेम है ओमेगा। हमारे डिवाइस का कोड नेम आपको दिख रहा है mido. अनऑफिशियल बिल्ड है, 5 जून 2022 है। कर्नल 4.9 हाइपर वाला यूज किया गया है। मेंटेनर है nalinish ranjan। यही जो मेंटेनर है यही पिक्सल एक्सपीरियंस बना रहे हैं, पिक्सी ओएस बना रहे हैं और भी बहुत सारे 4-5 रोम के मेंटेनर यही हैं। उसी तरीके से गिन के हमारे पास मार्केट में 4-5 ही मेंटेनर है, एलोन 036, वॉस्ट्रोलॉल्डी, nalinish ranjan और वायलेट ब्लू, इस टाइप के लोग हैं, और स्लेयर एक्सडी ये है, जी लॉस है। तो यही 5-7 डेवलपर है जो हमारे डिवाइस पे वर्क करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सिलिनिक्स स्टेटस इनफोर्सिंग है। अब मैं आपको इसके सीधा-सीधा डिटेल्स पे लेके चलता हूं। डिटेल्स पे जाने के लिए आप सेटिंग्स पे चलें और थोड़ा सा इनके कंट्रोल पैनल को चेकआउट करते हैं कि क्या-क्या हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर कुछ नहीं है। ऐप्स के अंदर आपको गेम स्पेस देखना है। जी हाँ, मिल गया है हमें गेम स्पेस। आगे बढ़ते हैं। बैटरी की बात करें तो बैटरी बैकअप देखिए 79%, सत्रह घंटा, साढ़े सत्रह घंटा है। आपको हो सकता है इससे ज्यादा भी मिले, कम भी मिल सकता है, डिपेंडिंग आपके डिवाइस कैसा है। और थोड़ा सा रोम को सेट होने का टाइम दीजिएगा। स्टोरेज भी चेक कर लेते हैं, साढ़े सात या साढ़े आठ जीबी ही लेना है। देखिए साढ़े सात जीबी सिस्टम लेगा, यहाँ पर माइनस किया गया है इसलिए साढ़े सात जीबी तीन जीबी के लिए और साढ़े आठ जीबी आपका लेगा चार जीबी वाले मॉडल के लिए। अब साउंड पे देख लेते हैं, क्लियर स्पीकर का फीचर हमें मिलता है कि नहीं। क्लियर स्पीकर मिल गया है, आप यूज करना चाहते हैं तो कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ से साउंड से बाहर निकलते हैं, डिस्प्ले पे कुछ नहीं होता है, वॉलपेपर, एसेबिलिटी, डायरेक्ट सिक्योरिटी आपको बताता हूं। यहाँ पर देखिए फोन का रोम नॉट इनक्रिप्टेड है, यानी कि जब मैंने ऑरेंज फॉक्स से रोम को फ्लैश किया तो आपका कोई भी इंटरनल डेटा डिलीट नहीं होगा। अगर इंक्रिप्टेड रोम होता तभी डिलीट होता। सिक्योरिटी सिस्टम काम करता हुआ आपको मिलेगा। इससे आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको कुछ बताने लायक नहीं है, डायरेक्ट सिस्टम्स पे चलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें जेस्चर मिल रहा है। स्क्रीनशॉट के लिए मैं इसे इनेबल कर लेता हूँ क्योंकि मुझे वीडियो के थंबनेल पे इस रोम का अबाउट डालना है, तो इसलिए स्क्रीनशॉट तो इनेबल करना ही पड़ेगा। बाकी चीज आप देख लीजिएगा, यहाँ पर जो भी आपको यहाँ पर डिटेल्स दिख रहे हैं, ये यहाँ पर एम्बिएंट डिस्प्ले वाला भी है, डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं है। अबाउट पे जाके आप डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करने के लिए ये बिल्ड नंबर को टैप कर सकते हैं 5 टाइम, तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। जल्दी से वीडियो लंबा हो रहा है, मैं इवॉल्वर को लेके चलता हूँ। यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिलते हैं, पूरे सेटिंग्स में नहीं ले जा सकता हूँ। मिसलेनियस पे चलते हैं डायरेक्ट। गेम स्पेस है, यहाँ पर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल रहा है, अनलॉक हायर एफपीएस मिल रहा है, हायर क्वालिटी स्ट्रीमिंग मिल रहा है। ये तीनों को इनेबल कर लीजिएगा ताकि आपको आ, कोई भी यूज करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन आपको कॉपी पेस्ट करना है, ज़्यादा पीसी से कनेक्ट करते हैं तो बाय डिफॉल्ट इसे फाइल ट्रांसफर पे रख लीजिएगा। और भी बहुत सारी चीज़ यहाँ पर बेसिक तरीके से दिए गए हैं। और बाकी आप कैटेगरी पढ़ के समझ ही सकते हैं कि थीम से जुड़ा हुआ सेटिंग है, यहाँ ऊपर स्टेटस बार वाला सेटिंग है, notification, quick tile, power menu. Power menu पे आप हो सकता है तो एडवांस रिबूट को ऑन करके रखें। इसके बाद जेस्चर पे आपको और भी सेटिंग्स मिल जाएंगे जेस्चर के लिए। लॉक स्क्रीन का सेटिंग है, बटन का, मिसलेनियस का। तो इस रोम का वीडियो काफी लंबा हो रहा है तो वीडियो को अब हम एंड करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you, have a nice day.